सभी बच्चों को मिरा रमश्कार आज क्लास 12 एंसी आइटी मैथमेटिक्स एकसरसाइज 7.7 इंट्रिगेशन इंट्रिगेशन हम बता रहे थे उसी को आज प्रोसीड कर रहे हैं और अच्छी बात यह है कि आज इंडेफिनिट इंट्रिगल की लासिक्साइज है इंडेफिनि कि पहले कि इसमें कुछ फार्मले यूज होंगे उन फार्मलों को पहले हम बता दें देखिए जो फार्मले यूज होने हैं यहां तीन प्रकार के फार्मले यूज होने हैं इंट्रिगल आफ अंडरूट एकस स्क्वार माइनस ए स्क्वार डी एकस एक ये फार्मला यूज ह होना है और एक इंट्रिगल आफ ए स्क्वाइर माइनस एक्स स्क्वाइर डी एक्स ये तीन फार्मले इस्तिमाल होने हैं तरह में रैटिंग गंदी है इसके लिए हम हर वीडियो में बच्चों से सॉरी बोल देते हैं क्योंकि इस एज में रैटिंग तो इच्छी नहीं कर सकत लेकिन साफ साफ लिखने की कोशिस करता हूं पहले इस फार्मले का मतलब समझ लिएगा एक्स स्क्वाइर का मतलब जैसे आप एक्स के रेस्पेक्ट में इंट्रिगेट कर रहे हैं तो एक्स यहां पर वेरिबल होता है ऐसके रेस्पेक्ट हो रहा ना और एहांपर इसमें फर्क पड़ता है तो ये तो हो गया समझने का तरीका कि कौन सा फामूला यहां पर अप्लाई करेंगे ठीक है तो रूड A-2-A-2-A-2-A-2 जो इंट्रिगल होता है वो होता है 1 upon 2-A-2-A-2-A-1 प्लस अंदर रूड यह आपका वन अपान 2-A-2-A-2-A-2-A-2 minus a square log x plus root x square minus a square ठीक है और अगर x square plus a square है तो उसका formula है 1 upon 2 x under root x square plus a square plus a square log x plus under root x square plus a square यह इसका integral हो गया ठीक है और अगर यहाँ पर variable negative आ जाता है तो इसका जो integral होगा वो होगा आपका 1 upon 2 x under root a square minus x square plus a square sin inverse x upon a तो पहले तो इस formula तीनों आप memorize कर लिजे इन formula का इस्तेमाल करना है यह integral के case में सबसे लंबा formula यह है मतलब integral बहुत सारे formula आए है इसके पहले आपने one upon में पढ़े होंगे one upon root x square minus a square one upon में यह numerator में लिखा हुआ है तो यह formula आप याद भी करने note करके पहले इसको apply करना सीखें कैसे apply किया जाएगा ठीक है अब मैं आपको exercise 7.7 के question distance कर रहा हूँ ठीक है यह formula है यह formula का derivation भी लगभग तो नहीं पूछा जाता है लेकिन आना चाहिए ठीक है 7.7 का पहला question अच्छा ज़रा समझीएगा यह पहला question समझीए writing अंदी है बार बार में बोल देता हूँ देखें जब आप integral करते हैं जो formula आपने देखा उसमें ditto as it is x square minus constant का square होना चाहिए a square चलेगा a square में कोई constant हो उसका square चलेगा लेकिन x x ही होना चाहिए अगर उस x की जगे कोई और function आता है कुछ और x का function होता है sin x आता है 4 x square आता है तो उसको आपको x के term में मतब whole square के term में convert करके उसको t मानना पड़ेगा शर्त यह है उसका differentiation present होना चाहिए आपने इसके पहले वाली size भी पढ़ा है ठीक है जैसे पहला question आपसे कह रहा है कि under root 4 minus x square अच्छा integral में मेरी आदज जैसे i मानने की है तो मैं मानता ही हूँ under root 4 minus x square अच्छा एक नट पहले मैं इसको थोड़ा सा rough कर देता हूँ एक method बता देता हूँ ठीक है वो अच्छी बात रहेगी अगर कोई integral आपको इस format में लिखा हूँ ax square plus bx plus c यानि कि root के अंदर quadratic expression हो दिगात पद लिखे हूँ तो इसको आपको perfect square में convert करना पड़ेगा ठीक है तो perfect square में convert करने का ज़ा तरीका क्या होता है देखे आप चुके आप intermediate में है इतना तो आपको जानकारी होनी चाहिए देखे फिर भी मैं समझा रहा हूँ चुके इंटर में होने के बावजूद भी आप बच्चे हैं तो कहीने कहीन सीखने की स्टेज रहती है हमें सा तो सबसे पहला आप का जो step होगा कि x square का जो coefficient है ना वो one कर दीजिए positive one तो आप कहेंगे भाई a कामा ले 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 लो तो यहां क्या हो जाएगा यहां x square आएगा यहां b upon a x plus c upon a कर दिया आपने आपने का हाँ अब रुको जरा यह जो root है ना यह आप बाहर ले आओ constant क्योंकि आपके किसी काम का नहीं है बाहर बैठा रहेगा और बाद में जब function शुरू होगा तब इसको invite कर लेंगे अब जरा साउधान यह किसीज का holy square लिखा हुआ देखो एकस का जो coefficient है उसको देखो ध्यान से देखा आप क्या कहेंगे प्लस बी अपने इसको हाफ कर दो तो आप कहेंगे बी अपन टुए हो जाएगा प्लस का तो यह किसीज का holy square लिखा हुआ है यह लिखा है एकस प्लस बी अपन टुए का holy square बस मिल गया आपको यह मैं तरीका है वैसे तो आप देख करके मालूम कर लेंगे इंटर में है कि किसीज का holy square लिखा हुआ है जो भी एकस का coefficient होता है अगर यह negative होता तो यहाँ माइनस लगा देते हैं यह ध्यान खिएगा यह एकस प्लस बी अपन टुए का holy square लिखा है अच्छा जब मैं इस square को खोलूगा तो x square आएगा ठीक है और प्लस इसका square भी तो आएगा तो आप कहेंगे भी यहाँ तो दो ही term है और यहाँ तो तीन term आएगे इसका मतलब यह constant का square extra आएगा तो आप इसको minus कर दो minus इसका square आएगा ना तो b square अपन 4a square और प्लस का c अपन ने पहले से लिखा हुआ है बस हो गया अब इसको calculate करोगे अंडरूड a तो यह अंडरूड आएगा x plus b अपन 2a का whole square minus b square minus 4ac upon 4a square यह आपका perfect square है आप इस formula को भी as it is याद कर सकते हैं तरीका समझेगा x square के coefficient को a कहते है x के coefficient को b कहते है constant को c कहते है सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि x square के coefficient को one करना है यानि एक आमल लेना है ठीक है फिर यह x plus b upon 2a का whole square minus b square minus 4ac upon 4a square यह formula आप चाहो तो याद कर लो तो यह हो गया perfect square बनाना क्योंकि ऐसे question इस exercise में आने है ठीक है इसे note कर ले आगे चलते है अब exercise पर आते है अब जहां पर our lady square में लिखा हो तो उसको ना बनाईएगा जहां पर x square का term भी हो x का भी हो तो वहां बनाना पड़ेगा ठीक है अब हम पहला question डिस्स करने जा रहे है आई नहीं मानते चलो बार-बार आई कौन माने integral under root 4 minus x square under root 4 minus x square dx अब आप ध्यान से देखे कि इस चीज़ का formula दिखा है तो आप कहेंगे देखो ऐसा है कि ये तो x square तो कोई दिखा हुआ है और ये constant क्या है 2 का square अब formula आपको कौन सा लगाना है तो देखे examination में आप चाहें तो हर question में formula लिख सकते हैं कि we know this is the formula so we are going to apply this formula in this case ठीक है we know that we know that क्या we know that integral of under root a square minus x square लगेगा न dx is equal to क्या होता है अभी जड़ा भी एक मिनट पहले आपने note किया है जिसको देखे आपने क्या लिखा है आपने लिखा 1 upon 2 x under root a square minus x square plus a square sine inverse x upon a ठीक है तो अगर इससे आप compare करेंगे न तो a यहाँ पर क्या होगा 2 और x यहाँ पर क्या होगा x हमने कहा था न x की जगए x ही होना चाहिए अगर कुछ और होगा तो इसको assumption कुछ मानना पड़ेगा so यहाँ apply कर दो formula integral under root 2 square minus x square dx is equal to x की जगए x रग दो x जगए 2 रग दो as it is formula लगा दो तो क्या हैगा 1 upon 2 बाहर हो जाएगा x under root 4 minus x square plus a square बोले तो 4 sin inverse x upon 2 plus c c is a constant of integration इसकी पहले एक साइज में आप कर चुके हैं तो this is the first question समझ में आगया होगा formula बार बार लिखो कि फैदा एक होता न कि एक इस तरिफ बाद हमको याद हो जाता है ठीक है this is first question नेके next question क्या है under root 1 minus 4 x square इसके दो तरीके जैसे मैंने अभी कहा x की जगे x ही होना चाहिए आपने का यहां तो 4 x square लिखा हुआ है तो एक तो तरीका यह है कि आप x square जगे जो into में लिखाना फर उसको गाइब कर दो कैसे गाइब होगा अगले step में से rub कर दो इसा थोड़ी होता है यहां से 4 कामल ले लो लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे देखो हम चुकि 4 का कामल लेंगे ना तो यहां 1 upon 4 आएगा 1 upon 2 आएगा तो उस 1 upon 2 का calculation आगे दिक्कत करेगा ठीक है तो इसमें हम क्या करेंगे यह किस चीज का square लिखा हुआ है तो आप कहेंगे भाई यह 2x का square लिखा हुआ है 2x का square लिखा हुआ है अब इसके पहले substitution method जो प्रतिस्थापन विधिया आप पढ़ चुके हैं कि अगर x की जगे कोई और चीज है तो उसको आप क्या करते हैं तो आप क्या करेंगे यहां पर 2x को मान लेंगे t फिर क्या करते हैं इसको differentiate करते हैं तो 2dx is equal to dt तो जहां पर dx आएगा वहां क्या लिखेंगे dt upon 2 यहां रख दो उठा करके इसको आई मान लो थोड़ा सा बड़ा अधूरा पन लगता ना क्या लिखा हुआ है तो i is equal to integral under root 1 minus t square और यह dt और upon 2 बाहर कर दो अब आप formula देख सकते हैं कौन सा लगा हुआ है अभी हम बता चुके under root a square minus x square वही तो लिखा हुआ है तो a यहां पर 1 है और x यहां पर t है और अभी formula अप्लाई भी कर चुके हैं तो 1 upon 2 बाहर यह तो पहले से लिखा हुआ है 1 upon 2 formula हम होता है क्या formula होता है x, x बोले तो t under root 1 minus t square plus a square मतलब 1 का square तो 1 ही रहेगा sine inverse t upon 1 and sine inverse t plus c t कमान रख दो तो यह 1 by 4 बाहर रहेगा और जब t की value रखोगे तो क्या आएगा t की value क्या है 2x है तो आएगा 2x under root 1 minus 4x square plus sine inverse t बोले तो 2x plus c c is the constant of integration एक बार जब कोई question लगाए जाता है चो हम हो या कोई और teacher हो कभी कभी क्या होता कही calculation mistake हो जाती है अब चुकि यहाँ पर work करने बाद रभ हो जाता है तो वो दिमाग में रहता है तो एक बार यह ज़रूर चेक कर लेना कि this answer is correct or not ठीक है तो this is your answer of question number 2 देखिए question 3 क्या करा है integral of under root x square plus 4x plus 2 अभी हम क्या बता रहे थे under root ax square plus bx plus c तो हमने क्या तरीका बता है था कि x square के coefficient को 1 कर दीजे वो पहले से है ठीक है तो वो तो करने के ज़रूरत है नहीं अब x का coefficient क्या है 4 उसको half कर दीजे प्लस का 4 है half कर दीजे तो 2 हो जाएगा तो actually यह क्या लिखा हुआ है यह लिखा है under root x plus 2 का whole square बात पकड़ में आई यस सर लेकि जब इसको हम खोलेंगे न तो x square आएगा plus 4 x आएगा और plus का 4 आएगा तो plus का 4 करने के लिए क्या करेंगे इसमें 6 है यहाँ पर गलती से 2 लिग गया है plus का 4 करने के लिए हमको minus का 4 करना पड़ेगा क्या दिख रहा है under root x square प्लस a square तो एक तो तरीका होता x plus 2 को आप t मान लीजिए ठीक है लेकिन आपको याद होगा इसके पहली एकसाज आपने अगर पड़ी हो बताये एक याता कर x की जगे अगर केवल ax plus b type का कोई function लिखा हो तो आप इसको 1 में x मान सकते हैं और जो x का coefficient है जिसको a बता रहे हो वो one upon a बाहर हो जाता है ठीक है ये कर सकते हो या आप x plus 2 को t मान ही लो confuse नहों x plus 2 को t मानते हैं तो t माने का तरीका क्या होता है कि आपके standard formula में x की जगे अगर कोई और चीज आ रही है तो उसको t assume किया जाता है तो इसमें dx की value क्या आएगी dt तो यहां रखोगे so i is equal to क्या हो जाएगा integral of under root t square plus under root 2 का whole square formula आपको देखने से कुछ लग रहा है बोले yes under root x square plus a square अब formula लिख नहीं रहे है x square plus a square x यहां पर क्या है t है और a यहां पर क्या है under root 2 है तो इसका integral क्या बताये गया है इसका integral बताये गया है कि 1 upon 2 बाहर कर दीजेगा under root के अंदर x x बोले तो t under root t square plus root 2 का square 2 plus a square root 2 का square 2 log x x बोले तो t plus under root t square plus a square मैं A² डायट कर रहा हूँ प्लस C हो गया अब T कमान रख दिए उठा करके आंसर आ गया तो रख दिए उठा करके 1 अपान 2 T की वैलू क्या है X प्लस 2 अंडरूट यह आएगा X प्लस 2 का whole square plus 2 प्लस 2 log X प्लस 2 प्लस अंडरूट X प्लस 2 का whole square plus 2 यह बंद प्लस C यह आ रहा है उसमें कैमरे में नहीं कैद हो रहा है चले कैद कर लीजे इसको इसको कैमरे में कैद करवा देते हैं तो अब इसको थोड़ा calculate कर लीजेगा 1 अपान 2 X प्लस 2 देखो जब इसको खोलोगे यह तो यही step आ जाएगा यही तो चीज लिखी है आपने यहाँ पर ऐसे है न तो यह क्या आ जाएगा यह आ जाएगा आपका X square plus 4X plus 6 plus 2 log X plus 2 plus under root X square plus 4X plus 2 plus C यह 2 लिखा हुआ है थोड़ा सा गंदा लिखा है इसलिए हम बोलते भी जाते हैं कि बोलेंगे तो अपने आप पकड़ में आगा हम बोल के आ रहे हैं तो this is the question number third solution ठीक है question number fourth under root of X square plus 4X plus 1 आपको लग रहा है कि यह पिछली जब पिछला question था बिल्कुल same है लग भग लग same है थोड़ा संतर है तो तरीका तो ही होगा हमने क्या बताया इन दोनों को देखिए तो X plus 2 का whole square लिखा हुआ है जिसको खोला तो हमने कहा plus 4 इक्स्ट्राएगा तो minus 4 कर देंगे और plus 1 कर देंगे तो यह क्या जाएगा under root X plus 2 का whole square minus का 3 तो minus के 3 को लिखेंगे root 3 का whole square अब X plus 2 को आपने T माना था वैसे पुरा assumption कर लेंगे देखो फिर हम कह रहेंगे X plus 2 को आप T मान भी सकते हो और नहीं भी मान सकते हो आप इसको मन में मान सकते हो कि यह लिखा हुआ है AX plus B यह वाला A नहीं भाई X की जगे तो यह X का जो coefficient है न वो 1 upon A बाहरा जाएगा और हर जगे जहां X आएगा वहाँ AX plus B आप ले सकते हैं यह छूट है आपको यहाँ पर तो अगर इसको AX plus B से compare करेंगे तो A की जगे 1 ही तो आ रहा है यहाँ पर तो आप इसको as X treat कर लिजे A square बोले तो that root C का square कर दो minus A square यानि 3 log X X बोले तो X plus 2 plus under root X plus 2 का whole square minus A square बोले तो 3 और plus C, C is the constant of integration अब इसको calculate कर लिजेगा 1 upon 2 X plus 2 under root तो यही पूरा step आज आएगा क्योंकि यही चीज तो लिखी है आपने यही चीज को यह लिखा है तो यह क्या जाएगा X square plus 4X plus 1 minus 3 log X plus 2 plus under root X square plus 4X plus 1 यह log का bracket बन यह पूरा bracket बन plus C, C is the constant of integration ठीक है तोड़ा ऐसे टेढ़ा जा रहा है चुली में रैटिंग की गरवड़ी की वज़े से है तो this is the solution of fourth question ठीक है देखें question fifth क्या कह रहा है integral of under root 1 minus 4X minus X square आपको लग रहा होगा 4X से जादा इनको प्यार हो गया है हाँ हो गया होगा क्या तरीका भी हमने पताया हमने कहा कि अगर under root AX square प्लस BX प्लस C का format है तो सबसे पहला काम है कि X square की coefficient को 1 कर दीजी तो उसके लिए minus 1 कामा लेना पड़ेगा minus कामा ले लिए हमने ठीक है तो इसको पहले लिए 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 X square ये minus था ये plus 4X ये plus का है ये minus का 1 हो गया कर दी है हमने इसको ठीक है अब तो ये minus negative के बाहर नहीं जा सकता अगर यहाँ पर 5 होता तो हमने कहा था भई रूड एक कामा ले लिए बाहर लिए लिए ये तो बाहर लिखा जा सकता है लेकिन negative बाहर नहीं कर सकते क्योंकि negative root के अंदर आपको imaginary number देता है इसलिए root ये बाहर बैठा रहेगा अपनी बारी का इंतजार करेगा कि जब इसका मौका आएगा तब ये अंदर जाके party में खाना खाएगा under root minus अब इन दोनों इस tip को देखो किसी का होल इसका लिखा है तो आप कहेंगी x plus 2 का whole square minus का 5 अब देखो अब ये minus operate कर दो ये minus ब्रैकेट के अंदर जाएगा तो bracket में sine change हो जाएगा ये 5 positive हो जाएगा और ये पूरा term negative हो जाएगा तो this will come ये क्या हो जाएगा ये हो जाएगा आपका 5 minus x plus 2 का whole square और 5 को क्याल सकते हैं root 5 का square अब देखो आपको formula दिख रहा है आपको कुछ under root a square minus x square का दिख रहा है और x जाएगा क्या लिखा है x plus 2 और अभी हम बता बता चुके हैं अगर x की जाएगा ax plus b का format है तो उसको आप x मान के direct use कर सकते हैं तो यहाँ पर ax plus b के हिसाब से x का coefficient 1 है तो उससे कोई फर्क पड़ेगा नहीं तो dealt कर दो क्या formula होता है 1 upon 2 x x बोले तो x plus 2 under root x square यानि की 1 minute sorry a square a square यानि की 5 minus x plus 2 का whole square plus a square यानि की 5 sin inverse x plus 2 upon under root 5 plus c थोड़ा calculate कर लो 1 by 2 याएगा x plus 2 under root यह चीज जो लिखी है न वो इचली यही चीज लिखी है न पूरा यही आएगा पूरा खोल दो इसको 1 minus 4x minus x square plus 5 sin inverse x plus 2 upon under root 5 plus c तो this is the integral of this question number 5 ठीक है integral 6 question है under root x square plus 4x minus 5 ncrt वाले भी हद किये है x square plus 4x के पीशे पड़ गए है ठीक है इसमें क्या करेंगे तरीका पीशे बताए जा चुका है कि भाई x square का coefficient अल्रेडी 1 है उसको 1 करने का कोई मतलब तो है नी यह किसे इसका whole square लिखा है x plus 2 का whole square लिखा हुआ है और इसमें plus 4 extra आएगा तो minus 4 करेंगे और minus 5 पहले से लिखा हुआ है तो यह क्या हो जाएगा integral x plus 2 का whole square minus 9 आएगा और 9 को लिख देंगे 3 square फार्मुला दिख रहा कोई आपको under root x square minus a square क्या फार्मुला होता है 1 upon 2 x बोले तो whole square minus a square बोले तो 9 minus a square यानि कि 9 log x plus 2 plus under root x square x plus 2 का whole square minus a square बोले तो 9 plus c c कहीं plus नहों तो उसको plus कर लिजेगा इसको calculate करते हो उठा करके 1 by 2 आप कहेंगे अरे दिया इत्ता लंबा question अब ज्यादा लंबा नहीं ठीक है इसको जब खोलेंगे तो यही step आएगा तो यह डाड लिख दो x square plus 4x minus 5 minus 9 log x plus 2 plus under root x square plus 4x minus 5 plus c तो this is the solution आप question number 6 ठीक है अश्या इसमें एक चीज़ confuse मत होईएगा कभी कभी क्या होता है कि यह जो 2 है ना इसको अंदर इंट्री करदा करा देते हैं मतब यह सबके आपान में 2 लिख देते हैं तो उसमें confuse मत होईएगा यह भी लिख सकते हैं और वो भी लिख सकते हैं ठीक है question number 7 इंट्रीकल आफ अंडरूट 1 प्लस 3x माइनस x स्क्वाइर कुछ फार्मिट चेंज हुआ तरीका सबसे पहले x स्क्वाइर की कोफिशन को positive कर दीजे तो आप minus 1 कामन ले लिजेगा तो यह positive हो जाएगा x स्क्वाइर यह minus का 3x हो जाएगा minus का 1 हो जाएगा देखे calculation mistake नहीं होनी चाहिए क्योंकि calculation ही सब कुछ है यहाँ पर procedure तो एक अच्छी बात है कि कुछ एक साइज है ऐसी है जिनका एक pattern है उस fix pattern पर ही पूरा चलता है देखो यह minus है इसके बाद हमने क्या कहा था हमने कहा था x का coefficient देखो देख लिया क्या है यह minus का 3 है इसको half कर दो तो minus का 3 by 2 है तो actually यह लिखा क्या है यह लिखा है x minus 3 by 2 का whole square ठीक है अब तो इसको open करोगे तो x square आएगा प्लस इसका square भी तो आएगा 9 by 4 जो कि यहाँ पर नहीं है तो यानि कि आपको minus 9 by 4 करना पड़ेगा और minus 1 पहले से लिखा हुआ है यह na अभी यह minus बाहर entry यह बाहर लिखा हुआ है यह भी entry नहीं कर सकता क्या हैगा integral of under root minus यह हो जाएगा x minus 3 by 2 का whole square minus 9 by 4 13 by 4 dx अब यह minus अंदर जा सकता है जब दो step है ना दो term है जब minus अंदर जाएगा तो यह negative हो जाएगा यह positive हो जाएगा तो इसको उल्टा करके लिख दो तो यह बन जाएगा कुछ under root of root 13 by 4 को आप root 13 by 2 का whole square ले सकते है ना और minus x minus 3 by 2 का whole square आपको फार्मुला दिख रहा है under root a square minus x square x कीज़े गए हमने कहा था linear expression चलेगा ax plus b तो इसको आप फार्मुला अप्लाई कर दो तो क्या हैगा 1 by 2 calculation थो लेंदी होगा इसका फिर क्या होगा x x बोले तो x minus 3 by 2 plus under root a square यानि कि 13 by 4 minus x minus 3 by 2 का whole square plus a square यानि 13 by 4 sin inverse x minus 3 by 2 upon root 13 by a2 यह होता है ना यहां पर और plus का c ठीक है अब इससे calculate किया जाए 1 by 2 जोको इसमें LCM ले लिजेगा अब फ्रा क्लकुलेशन लेंदी होगा इसको LCM लेंगे कि क्या आएगा या आएगा 2x minus 3 यह जो बाहर लिखा हुए x है by 2 plus under root यह plus कहां से लिख दिया हमने x into under root होता है sorry x into under root होता है plus नहीं है अब अंडर root इसका square करो तो यह आएगा 13 by 4 minus यह खुलेगा क्या आएगा यह आएगा x square plus 9 by 4 minus का 3x अब यह ने कहना कहां से आया है plus 13 by 4 sin inverse x minus 3 by 2 upon root 13 by 2 plus c is equal to अब यह खुलेंगे bracket को 1 by 2 यह आएगा आएगा 2x minus 3 upon 2 into under root अब दिखो दिया हम से यह लिखा है 13 by 4 लिखा रहना तो 13 by 4 minus x square minus 9 by 4 plus का 3x plus 13 by 4 sin inverse यह जब लोगे तो आएगा 2x minus 3 upon root का 13 अब यह ने कहां से आया यह 2 cancel हो जाएगा बाद में लेने के बाद में ठीक है तो अच्छा यह 13 by 4 में जब 9 by 4 minus करोगे तो 4 by 4 यह नहीं आ जाएगा तो यह आजाएगा 1 by 2 बाहर हो गया तो आगया 2x minus 3 by 2 under root यह कितना आएगा यहीं आएगा आपका 1 plus 3x minus x square plus 13 by 4 sin inverse 2x minus 3 upon root का 13 plus यह छोटा सा आंसर है आप चाहो तो यहां 4 LCM ले सकते हो यहां 2 हो जाएगा 4 एक बाहर आजाएगा तो इसको इस format में भी लिखा जा सकता है और यह आंसर जो लिखा यह भी सही है LCM ले भी सकते है नहीं ले सकते है यह आप चाहो तो यह 1 by 2 को अंदर ले जाओ 1 by 2 को अगले step में अंदर ले जाना तो अगले step ले जाओगे तो यह बन जाएगा यहाँ 4 यह बन जाएगा यहाँ 8 ठीक है यह भी ले सकते हो कोई format आप ले सकते हो ठीक है तो this is the answer of question number 7 ठीक है question बोलता है under root x square plus 3x यह भी quadratic expression है ठीक है क्या तरीका हमने कहा हमने कहा हमने कहा x square के जो coefficient है गुडांक उसको 1 कर दीजे quality 1 है ठीक है x का coefficient क्या है 3 इसको आधा कर दीजे plus का 3 है तो यह plus का 3 by 2 हो जाएगा यह क्या लिखा है यह x plus 3 by 2 का whole square लिखा है ठीक है तो इसको खोलेंगे तो x square आएगा plus का 3x आएगा और plus का a square भी आएगा ना तो इतना ही minus कर दो minus का 3 by 2 का whole square formula आपको diet दिख रहा है under root x square minus a square क्या formula होता है 1 by 2 बाहर क्या formula होता x x बोले तो x plus 3 by 2 under root x square minus a square यह यह x plus 3 by 2 का whole square minus a square बोले तो 9 by 4 minus a square a square बोले तो 9 by 4 log x x मतलब x plus 3 by 2 plus under root x plus 3 by 2 का whole square minus 9 by 4 बताया ना आपने under root x square minus a square 1 upon 2 x under root x square minus a square minus a square log x plus root x square minus a square formula आपको यह दोना चाहिए ठीक है तो इसको आप जब solve करोगे तो यह क्या हो जाएगा यह आजाएगा 2 x plus 3 upon 2 under root के अंदर दो solve करोगे तो यह यही लिखा हुआ है तो खोलो गो तो यही आएगा पर x square आएगा लिखा हुआ है plus a square आएगा 9 by 4 इसको cancel कर देगा और plus का 2 यह भी करोगे तो plus का 3 x आएगा minus 9 by 4 log यह आएगा x plus 3 by 2 plus यह root के अंदर करोगे यह तो यह आजाएगा आपका x square plus 3 x plus का c तो this is your answer इस 2 को अंदर ले जा सकते हो और नहीं भी ले जाओ तो कोई जरूरत नहीं है ठीक है आप 4 lsm भी ले सकते हैं तो 8 हो जाएगा बाहर ठीक यह question है under root 1 plus x square upon 9 देखे हम चाहें तो x square upon 9 को x upon 3 का whole square कर सकते हैं उसको x मान सकते हैं लेकिन हम अगर 9 lsm ले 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 तो ज़्यादा easy हो जाएगा यह ठीक है 9 lsm लेने जिस क्या होगा तो यह इधर 9 आएगा प्लस x square और whole upon 9 का 3 बाहर निकल जाएगा 1 upon 3 तो काम खतम हो गया इसका अब आपको साब साब दिख रहा है फार्मुला 3 square plus x square फार्मुला काम साब दिख रहा है अंडरूड a square plus x square लगा दीजे डारेट x ही है यहाँ पर 1 upon 3 पहले से फार्मुले भी क्या होता है 1 upon 2 x अंडरूड a square यहनिके 9 plus x square plus a square यहनिके 9 log x plus अंडरूड x square plus a square बस फार्मुला होगे आगे कुस कल्कुलेशन तो हो नहीं सकता यही कल्कुलेशन है इसको 6 कर दो तो यह answer आगे है ठीक है this is the question number 9 10th question कहा रहा है कि integral under root 1 plus x square तो बहुत easy है a square plus x square दिख रहा है आपको a यहाँ पर 1 है x यहाँ पर x है क्या फार्मुला आएगा 1 by 2 बहर x under root a square plus x square plus a square नहीं 1 ही रहेगा log x plus under root a square plus x square आगे कुस कल्कुलेशन होना नहीं है this is the answer यह optional alternative multiple choice question कहा है इसमें आप से पूछने कौन सा पार्ट इसमें सही होगा तो इसमें दिख रहा है पहला वाला पार्ट है तो first part is correct this is question number 10th इसी में 11 देख लीजिएगा direct 11th question क्या कह रहा है 11th question कह रहा है i is equal to integral of under root x square minus 8x plus 7 x square minus 8x plus 7 क्या तरीका बताया गया कि वहीं x square की coefficient को 1 कर दो जो की है x के coefficient को आधा कर दो यह torezा minus का 8 है उस फो आधा करोगे minus का 4 तो x-4 का whole square लिखावए है तो इसको open करोगे तो plus का 16 आएगा तो हम minus का 16 करतो प्लस का 7 पहले से लिखावए है तो इसको खोलोगे तो क्या आएगा इसको ना खोल देना whole square x-4 का whole square minus का 9, 7, 16 होगा 9 यह यह 3 square तो फर्मूला क्या दिख रहा है under root x square minus a square x जगे क्या लिखा है ax plus b हमने कहा था उसमें आप diet कर सकते हो तो फर्मूला क्या आएगा 1 upon 2 x, x बोले तो x-4 under root x square x-4 का whole square minus a square बोले तो 9 minus a square बोले तो 9 log x x बोले तो x-4 plus under root x-4 का whole square minus 9 इसको calculate कर लो थोड़ा किये दे रहे है 1 by 2 आएगा x-4 under root यह खोलोगी तो यही आएगा x square उन्हें open करके check कर सकते हो x square minus 8x plus 7 minus 9 log x minus 4 plus under root x square plus 8x minus 8x sorry minus 8x plus 7 plus का c तो this is the question number 11 तो this is the end of this exercise indefinite integral इसके बाद definite integral स्टार्ट होंगे अचा एक खास बात अब इसको जानकारी कहिए जो भी कहिए परचार कहिए जो भी आप कहिए आप चुकि आप जानते हैं कि इसमें integration जो भी आप ने पढ़ा हैं हमने आरडी सर्माई स्टार्ट किया है उसके विडियो बनाना अवे 11 से स्टार्ट किया है इंटर्वी बनाएंगे ठीक है और अगर आपको लगे कि हमने जो समझाया है वो समझाने में काम्याब हुए है तो आप चाहें तो मेरे चैनल को शेर कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं ठीक है राइटिंग अंदी है उसके लिए तो कुछ मैं कर नहीं सकता नमश्कार गोड़नाइट